नमस्कार आप देख रहे हैं बिहारे नियुच और मैं राज महांतिवारी एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने 7 दिसंबर को होने वाले जारखंड विधानसभा चुनाओं के दूसरे चरण के सभी सीटों की पूरी जनकारी को लेकर कि कि सीट पर कौन से दल का उमिधवार बाजी मार रहा है या फिर कहां पर निर्दल ये पासापपलाट राजनितिक दलों का काम खराब कर रहा है तो आईए क्रमवार जानते हैं दूसरे चरण में हो रहा है सभी 20 सीटों पर चुनाओं में कौन कहां से बाजी मार रहा है पहले बात करते हैं बहडा गोरा विधान सबस्षित्र की कहने को तो इस सीट पर आठ उमिदवार खड़े हैं लेकिन इस सीट का इतिहास जामूमों और भाजपा के भी सीधी टक्कर कर रहा है जिसमें 2005 चुनाओ में भाजपा ने तो वहीं 2009 और 2014 के चुनाओ में जामूमों ने बाजी मारी है और इस बार भी लड़ाई जामूमों के उमिदवार शमीर मोहंती तदा भाजपा के टिकट पर खड़े कुनाल साडंगी के बीच है आपको बता दे कि पिछले चुनाओ में कुनाल साडंगी जामूमों के टिकट पर उश्य में भाजपा के टिकट पर खड़े शमीर मोहंती को हराकर ही चुनाओ जीते थे लेकिन इस बार चुनाओ से ठीक पले वह पाला बदल भाजपा में सामीलोगा है जामूमों ने भी कुनाल साडंगी के पाला बदले के बाद भाजपा के शमीर मोहंती को भाजपा से तोर अपने पाले में कर टिकट दिया है अगर इस seat पर बढ़त की बात करें तो समीर मुहंती अंडरग्राउंड है साथ ही उनकी पाटी जहां मुमो कुनाल साडंगी का विरोध खुल कर करती नहीं दिख रही है जिस करण भाजपा के कुनाल साडंगी इस seat पर बढ़त बनाते दिख रहे हैं अब बात करते हैं अनुसूचित जन जाती के लिए अरक्षित घाट सीला विदान सबसीट की घाट सीला विदान सबसीट पर अभी भाजपा के लक्षमन टुड्डु का कपजा है लेकिन पिछले तीन बार हुए चुना ओ यह कहता है कि यहां की जनता हमेशा एक नई चेहरे और नए दल को चुनती है साइध इसलिए भाजपा ने सीटिंग विधायक लक्षमन टुट्टू का टिकट काट लाखन चंदर मर्दी को इस बार अपना उमिदवार बनाया है लेकिन भाजपा के लिए समस्या यह है कि पिछली बार साथ लड़ी आजसु ने भी यहां से प्रदीप कुमार बाल मुचु को अपना उमिदवार बनाया है तो वहाई जामूमों ने एक बार फिर से रामदा सोरेन पर ही भरोसा जताया है यहां पर कुल 9 उमिदवार खरे हैं जिसमें 4 निर्दलिया ही है और महराष्ट में BJP के साथ खेल कर सत्ता हासिल करने वाली शिवसेना ने भी यहां अपना उमिदवार उता रहा है अगर इस सीट पर बढ़त की बात करें तो महा गडबंदन से जामूमों के रामदा सुरेन भाजपा से इस सीट को अपने कभजे में करते हुए दिख रहे हैं अगला है अनुसुचित जन जाती के लिए अरक्षित पोट का विदान सबसीट इस सीट की खासियत है कि यहां से केवल सर्दार ही अब तक जित्ते आ रहे हैं भाजपा की में का सर्दार पिछले 2009 एवं 2014 विदान सबस्चुनाओं में जिती हैं और इस बार भी भाजपा ने उनी पर भरोसा जताया है जबकि पिछले बार दूसरे नमबर पे रहे जहामूमों के संजीब सर्दार को मा गडबंधन से जहामूमों न फिर से उमिदवार बनाया है लेकिन मुकाबले को आजसु की बुल्लू रानी सीं त्रिकोनिये बनाने का प्रयास कर रही है और उनके इस सीट पर खरे होने के कारण भाजपा की मेनका सर्दार का इस सीट पर कबजा जमाई रखना मुश्किल होता दिख रहा है एवं इसका सीधा फायदा जहामूमों के संजीब सर्दार को मिलता दिख रहा है अब बात करते हैं अनुसूचित जाती के लिए रक्षित जुगसलाई विदानसबा सीट की लड़ाई भाजपा और आसुक गडबंधन तूटेने के वज़ा से काफी दिल्चस्प हो गई है पिछले बार आजसू ने भाजपा के साथ मिलकर इस सीट पर अपना उमिद्वार रामचंद्र साहिस को उतारा था और उन्होंने जहामूमों के मंगल कालिंदी को हराया था तो वहीं जामीमों ने रामचंद्र पाश्वान को अपना उमिद्वार बनाया है इस सीट पर मुखे टकर भाजपा अजसू और जामूमों के बिच दिक रहा है लेकिन मिल रहा है खबर कनुसार भाजपा मोधी के नाम पर इस सीट पर बढ़त बनाते हुए दिख रही है अगला है जमसेदपूर पुर्वी विधान सबा सीट बीजपी की परमपरागत सीटों में से एक जमसेदपूर पुर्वी जारखंड विधान सबा की होट सीट है क्योंकि यहां से भाजपा नेता और वर्तमान मुक्य मंतरी रगुवर्दास उमिदवार है और इस चुनाह में छटी बार विधान सबा जाने और दूसरी बार मुक्य मतरी बनने के इरादे से मैदान में है अगर शर्यू रायने निर्दलिये उमिदवारी नहीं दे होती तो रगुवर्दास आसानी से जित्ते हुए दिख रहे थे लेकिन अब लराई उनके लिए थोड़ी कड़ी जरूर हुई है लेकिन अब भी हमारी रिपोर्ट में जमसेथपूर पुर्वी विधान सबा सीट से रगुवर्दास अपने प्रतिद्वन्दियों से आगे दिख रहे हैं अब बात करते हैं जमसेथपूर पश्चमी विधान सबा सीट की यह सीट भी जारखंड विधान सबा चुनाओं में काफी चर्चा में रही ही क्योंकि भाजपानी सिटिंग विधायक एवं मंतरी सर्यूराय का टिकट काट कर नया चहरा दिवेंदर सीकों मैदान में उता रहा है तो वहीं महागडवन्दन से कॉंगरेस में 2009 में जीते एवं 2014 में दूसरे नंबर पर रहे बन्ना गुपता पर ही फिर से भरोसा जता है लेकिन इन दोनों मुख्य दलों के लिए दो छोटे दलों ने समस्या खड़ी कर दिये भाजपा के लिए उसकी पूरानी स्वयोगी रही आजसू और टिकट कटने से नराज शर्यूराय के समर्थक समस्या खड़ी कर रहे हैं तो वहीं बिहार उप्चुनाओं में जीत हासिल कर अपना जनधार बढ़ा रही AIMIM ने यहां से अपना उमिदवार उतार अलपसंख्यों की राजनीती करने वाली कॉंग्रेस के सामनी चुनोती खड़ी कर दिये अब देखना होगा कि इनके आने से किसे फायदा एवं किसे नुकसान होता है जहां तक इस सीट पर बढ़त की बात करें तो हमारी रिपोर्ट में काफी करे मुकाबले में बीजेपी का पल्रा थोड़ा भारी दिख रहा है अगला सीट है अनुसूचित जन जाती के लिए अरक्षित शराय किला विधान सबा सीट जहां मुमों का गढ़ माने जाने वाला सराय किला विधान सबा सीट को जीतने के लिए भाजपा पिछले तीन चुनाओं से पूरी जान लगा रहे है 2005 में वह जहां 882 वोटों से तो 2009 में 3246 वोटों से जबकि पिछली बार मात्र 1115 वोटों से इस सीट को हासिल करने में नकाम रही जामुमों के चमपाई सोरेन पिछले तीन बार से यहां से जित्ते आ रहे हैं और इस बार भी जामुमों ने उनिक मैदान में उतारा है भाजपा ने पिछले बार दूसरे नमबर पे रहे और काफी करीवे मुकावले में हारे गनेस महाली पर फिर से भरुसा जताया है यहां से कुल आठ उमिद्वार किस्मत अजमार हैं जिसमें जावीमों और जज्यू ने भी अपना उमिद्वार मैदान में उतारा है लेकिन मुखे मुकाबला महागडबंदन के जहामूमों उद्वार और भाजपा के गनेश महाली के बीच है जिसमें भाजपा के गनेश महाली जहामूमों के कीले में सेंदमारी करते दिख रहे हैं अब बात करते हैं नों सूचित जन जाती के लिए अरक्षीत चाईबासा विधानसभा सीट की इस सीट पर 2005 विधानसभा चुनाओ जीतने के बाद से भाजपा का यहां वनवास चल रहा है 2005 में निर्दलिय लड़े और दूसरे नंबर पर है दीपक बिरुगा 2009 में जामुमों के टिकट पर लड़े और उन्होंने कांग्रेस के बागुन सुंबरुई को हराया एवन बीजेपी इस बार तीसरे नंबर पर चली गई थी पिछले यानि 2014 चुना में दीपक बिरुगा ने भाजपा के जोती भरमार तूबीत को लगबग साड़े 34,000 वोटों से हराया था इस बार मां गड़बंदन से जामुमों परतियासी दीपक बिरुगा लगतार तीसरी पर विदान सबा जाने के लिए मैदान में है तो वही भाजपा की कोशिस इस सीट पर अपनी 10 वर्स का वनवास खतम करने का है लेकिन मिल रहे खबरों के अनुसार जामुमों परतियासी दीपक बिरुगा तीसरी पर विदान सबा पहुंचते दिख रहे हैं तो वही भाजपा का इस सीट पर वनवास अभी खतम होता नहीं दिख रहा है अगला है मजगाव विदान सबा सीट जो की अनुसूची जन जाती के लिए आरक चीत है इस सीट की लडाई हमेशा दिल्चस पर आती है क्योंकि यहां की जनता किसी उमिदवार को लगातार जीताने पर भरोसा नहीं करती और अपने छेत के विदायकों को बदलते रहते हैं 2005 में सीट से जामुमों के टिकट पर नीरल पूर्ती विजाई हुए और साइध इसलिए उसने अपना उमिदवार बदल भूपेंद्र पिंगुआ को इस बर मैदान में उता रहा है जहां वीमों और आजसू ने भी यहां से अपना उमिदवार उता रहा है लेकिन मुखे मुकाबला जामुमों के नीरल पूर्ती और भाजपा के भूपेंद्र पिंगुआ के बीचे अगर इस सीट पर बढ़त की बात करें तो इस सीट का इतिहास और यहां की जंता के मतदान वेवार को देख के तो यह शाहीं लग रहा है सीट से चुनाओं नहीं लड़ रहा है जिसकारण जगनातपूर सीट की चर्चा काफी कम है 2018 में मधुकोरा ने जेवी एसपी का विलाए कॉंग्रेस में कर दिया और इस वर्स मैं मैं में हुए लोकसभा चुनाओं में गीता कॉरा कॉंग्रेस के टिकट पर शंसत भी पहुच गई है मधुकोरा इस सीट से चुनाओं लड़ना चाहते थे लेकिन सुप्रिम कोट के रोक के कारण वे नहीं लड़ पाए उनकी जगा कॉंग्रेस ने उनके कड़ी भी शोना राम सिंकु को मैदान में उतारा है तो में हैं लेकिन मुखे मुकाबला इस सीट से 2009 में बीजेपी के विधायक रह चुके और इस बार भी बीजेपी के टिकट पर खरे गुरुचरंद नयक तता 2005 में उनाइटेड गवांस डेमोक्रेटिक पाटी से एवन 2014 में जहमुमों के टिकट पर जीती जोवा मांजी के थी लेकिन महागडबंधन बन जाने के बाद जहमुमों का पल्रा अब भारी दिख रहा है अगली सीट अनुसूचित जन जाती के लिए आरक्षित चक्रधरपूर विधान सबा सीट इस सीट पर कुल 10 उमिदवार खरे हैं लेकिन इस सीट की लराई को आजसू और जहमीमों ने के लिए उतारा है जो इतना असान नहीं दिख रहा है बाजपा के लिए उसकी पुरानी सहयोगी आजसू इस सीट पर नुकसान से जायदा पहुंचाते दिख रही है क्योंकि वो वीजेपी के बजाए जहमुमों और जहावीमों के उमिदवार का वोट कारते दिख रही जिसमें आजसू, जहावीमो, जदियू और ने कई दलों ने अपना उमिदवार खरा किया है लेकिन मुख के मुकाबला भाजपा और महागडवंदन के जहमुमों के बीच है 2005 और 2009 में ये सीट भाजपा के पास थी लेकिन पिछले चुनवाओं में जहमुमों के दसरत गगरई ने बाजी पलटते हुए बीजेपी के कद्दावर नेता अरजुन मुंदा को हरा दिया इसलिए जहमुमों ने फिर से उनी को अपना उमिदवार बनाया है जबकि भाजपा ने अरजुन मुंदा के सांसत बन जाने के कारण जवाहर लाल बनरा को मैदान में उतारा है अगर बढ़त की बात करें तो निर्दली है और अन्य दलो द्वारे मजबूत उमिदवार उतारने और वोटो के विखड़ाओ के कारण ऐसा लग राए कि बीजेपी इस सीट पर फिर से कबजा कर सकती है अगली सीट है अनुसूची जन जाती के लिए अरक्षित तमार विधान सबा इस सीट पर खड़े 14 उमिदवारों में लडाई को दिल्चस्प बना रही है भाजपा की रीता देवी मुंडा क्योंकि पीछले चुनाओं में आजसू ने बीजेपी के साथ मिलकर अपना उमिदवार उतारा था और जित हासिल की थी परन्तु इस बार दोनों ही अलग चुनाओं लड़ रहे हैं और आजसू के लिए समस्या और जायदा तब खड़ी हो गई जब उनके सीटिंग विदाएक विकास कुमर मंडल ने इस बार पाला बदल जामूमों के टिकट पर मैदान में आ गए इस सीट पर अपना जनाधार रखने वाली आजसू ने इस बार राम दूरलव मुंडा को सीट बचाने के लिए उतारा है अब बात करते हैं अनुसूचित जन जाती के लिए आरकचित तोरपा विदानसभा सीट की इस सीट पर कुल आठ उमिदवार ख़रे हैं जिसमें सेटिंग विदायक पॉलूस शूरिन जामूमों से टिकट कटने के कारण निर्दलिय मैदान में है जहां मूमों ने एंटी इंकमबेंसिस से बचने के लिए दो बार से विदायक रहे पॉलूस शूरिन के टिकट कार्ट सुधिप गुरिया को मैदान मूता रहा है जबकि बीजेपी ने एक बार फिर से कोचे मुंडा परी भरोसा जाताया है पीछले बार वे माद 43 वोटों से हा रहे थे अगर बढ़त की बात करें तो जहां वीमो द्वारा इस वर दत मार्शल मुंडू और निर्दलिय पॉलूस शूरिन के मैदान में आने के कारण जहां मुमो के उमिदवार वोट बटने के कारण कमजोर परते दिख रहे हैं और भाजपा यहां से बढ़त बनाते दिख रहे हैं अगला सीट है खुंटी विधानसबा सीट जो अनुसूचे जन जाती के लिए अरक्षीत है इस सीट पर पहले मुकाबला त्रिकोणिय होता था लेकिन जहां मुमो और कॉंग्रेस के बीच गटबंदन होने की वज़ा से इस बार दुपक्षिय दिख रहा है भाजपा की उम इस सीट पर जावीमो और जदियू ने भी उमिद्वार उता रहे हैं लेकिन वे केवल साइड रोल में नजर आ रहे हैं अब बात करते हैं अनुसूची जन जाती के लिए आरक्षीत मांडर विधानसबा सीट की इस सीट पर हमेशा सही बंदू तिर्की का दब दबा रहा है लेकिन पिछली बार त्रीनमूल कॉंग्रेस के टिकट पर लड़े बंदू तिर्की भाजपा की गंगोतरी कुजर से 7605 वोटों से हार गए थे हलांकि इस बार भाजपा ने पिछली बार निर्दलिये लड़े और 38801 वोट लेकर तीसरे नंबर पे रहे देव कुमार को मै कर दिया है जबकि बंदू तिर्की जावीमों के टिकट पर इस बर मैदान में है यहां की लड़ाईमों के रूप से तीन दलोग कॉंग्रेस भाजपा और जावीमों के बीच है लेकिन कॉंग्रेस के लिए समस्या AI, MIM और तिर्मन कॉंग्रेस ने अपना उमिदवार करके कर दिया अगर बढ़क की बात कर तो पिछले तीन बार से इस सीट पर किस्मत अजमार है देवकुमार लग रहा है कि इस बर विदानसभा पहुंच जाएंगे अब बात करते हैं अनुसूचित जन जाती के लिए अरक्षी सिसाई विदानसभा सीट की पिछले तीन जामूमों का भी इस सीट पर अपना जनाधार है इस कारण कहा जा सकता है कि माघडबंदन से जामूमों के उमिदवार जिगाश उशारन होरो का पल रहा इस सीट पर भारी दिख रहा है अब बात करते हैं अनुसूचित जन जाती के लिए आरक्षीत सिम्डेगा यहाँ पर मुकाबला काफी दिल्चस्प है क्योंकि यहाँ की लड़ाई मुखरूप से तीन दलों के बीच है और तीनों ही ने इस बार नए चेरो को मेदान में उतारा है बीजपी की तरफ से स्रदानंद बेश्रा माघडबंदन से कॉंग्रेस ने भूशन बारा है जबकि इस सीट पर पिछली पर दूसरे नंबर पर रही जारखंड पाटी ने रेजी डूंडूं को टिकर दिया है अगर इस सीट पर बढ़त की बात करें तूलट फेर होता दिख रहा है क्योंकि जारखंड पाटी के रेजी डूंडूं या मुख दलों पर बढ़त बनाते दिख अब इस दूसरे चलंग की आकरे सीठे अनुसूचित जन्जात्ती के लिए अरक्षित कोले विधान सबाद। इस सीठ पर शुरू से ही अन्नोस इका का कब जा रहा है लेकिन 2018 में उपचुनाय मून की पत्नी मेनान इका बुरी तरह हारी थी। इस बार उन्होंने अपनी कोन गारी को ही फिर से मैदान में उता रहा है भाजपा ने इस बार नए चेहरे सूजन मुंडा को इस सीठ पर पहली बर कमल खिलाने के लिए मैदान में भेजा है अब देखना हुआ कि अनुस इका की बेटी आईरिन इका पिता के करिश्मे को दोरा पाती है या फिर उपच के 20 सीटों में कितने सीट हासिल करेगी या तो 23 दिसंबर को होने वाले परिणाम की घोसना में ही पता चलेगा जारखंड विधान सभा के तीसरे चलन के चुना 12 दिसंबर को 17 सीटों पर होना है इस सब इस सीट के विशलेशन एवं कौन किश पर बाजी मार रहा है जानने के देखते रहे बिहारी नूज धन्यवाद